Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम वक्षा 5 की हिंदे की कारे पत्रिका No.141 करेंगे तिनांख है इसकी 23 दिसंबर 2020 और ये वक्षीट आपने पाथे पुस्त क्रिमजिम के पाथ एक मा की बेबसी से ली गई है तो शुरू करते हैं आज की वक्षीट को उससे पहले अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरू कर दीजेगा साइड में बेलेकन होगा उसे प्रेस कर दीजेगा जिससे आगेने वाली ऐसे ही वक्षीट की वीडियो की नोडिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहें तो शुरू करते हैं नमस्ते प्यारे बच्चों आशक करते हैं कि आप सभी स्वस्त और खुश होंगे बच्चों आपने पाच एक मा की बेबसी में पढ़ा कि रतन दूसरे बच्चों से कुछ अलग था क्योंकि वहाँ बोल नहीं पाता था इसी प्रकार्स बहुत से लोग देख या सुन नहीं पाते आईए इस विशे पर और चर्चा करते हैं अगर अभी तक आप लोगों ने एक मा की बेबसी चाप्टर नहीं पढ़ा तो इस चाप्टर की आनिमेटिद वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी एनिमेटिद वीडियो में आपको मजा भी आएगा और साथी साथी चाप्टर भी समझ आ जाएगा अब यहाँ पर गतेविधी दे रखी हैं गतेविधी को सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसमें क्या है अपने परिवार के सदस्यों के साथे खेल खेलिए बारी-बारी से हर एक सदस्य आग पर पठी बांध कर चलिए और कुछ काम करने की कोशिश कीजिए या बिना बोले अपने बात समझाने की कोशिश कीजिए अब अपना अनभव, अपने शिक्षक या शिक्षिका के साथ साज़ा कीजिए तो कैसा लगेगा, आगे बंखकर अकर आप कोई काम करेंगे तो आपको बहुत कटे नाया होंगी अगर आप बिना बोले समझाना चाहेंगी किसी को कुछ भी तो आपको अपने हाथ को यूज़ करना पड़ेगा और थोड़ी एक्सप्रिशन्स देने पड़े हैं येस्टर्स का यूज़ करना पड़ेगा है ना, तो दिये के कद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उट्तर दीजे अब इस कद्यांश को हम लोग पढ़ते हैं, इसमें क्या है? देखिए ब्रेल पद्वती एक तरे की लिपी है, जिसकी सहायता से विश्व भर में नेत्रहीं व्यक्तियों को साक्षर बनाने के लिए अक्षरों के उबरी हुई बनावट को छू कर पड़ाया वह लिखाया जाता है, तो जो व्यक्ति देख नहीं सकते, उनके लिए ब्रेल लिपी बनाई गई है ब्रेल लिपी में उब्रेयों अक्षर होते हैं, उनको वो छू सकते हैं और पड़ सकते हैं या फिर लिख भी सकते हैं तो बेसिकलिब ब्रेल लिपी वो लोगों की साहेता करती है जो नेत्रहीन होते है यानि जो देख नहीं सकते है इस पद्धवदी का आविशकार 1824 में एक नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लूई ब्रेल ने किया था तो वो भी नेत्रहीन ही थी और फ्रांसिक की लेखक लुई ब्रेल है उनका नाम और वो उन्होंने इस लीपी का इस पद्वती का आविश्कार 1824 में किया ब्रेल के नेत्रहीन होने पर उनके पिता ने उन्हें पैरिस के रॉयल नैशनल इंस्टिटूट फॉर ब्लाइन चिल्डरन्स में भरती करवाया काफी blind children's के लिए जो देख नहीं सकते हैं उनके लिए भी काफी इंस्टिटूट्स और स्कूल्स होते हैं तो उन्हीं में से एक स्कूल में ये जो थी लूई ब्रेल उनका admission करवाया किया उस स्कूल में वेलेंटीन हो द्वारा बनाए गए लीपी से पढ़ाई होती थी पर यह लीपी अधूरी थी इस विध्याले में एक बार फ्रांस की सेना ने एक अधिकारी काप्टन चार्स बार्बियर ने सैने को द्वारा अंधेरी में पढ़े जाने वाली night writing या sonography लीपी क के बारे में व्याख्यन दिया यह लीपी कागस पर अक्षरों को भार कर बनाई जाती थी ब्रेल को वहीं से यह विचार आया लूई ने इसी लीपी पर अधारत 12 के स्थान पर 6 बंदियों के उपयोग से 64 अक्षर और चिन्ने वाली लीपी बनाई उसमें ना केबल विराम चिन्न बलकि गड़िती चिन्न और संगीत के नोटेशन भी लिखे जा सकते थे यह लीपी आज सर्वमानने है लूई ने जब वह लीपी बनाई तब वे मात्रक 15 वर्ष की थी ठीक है तो यह हमने परग्राफ पड़ा इसमें हमें बताया किया है किसकी बारे में लूई ब्र राइटिंग या सॉनोग्राफी से पड़ाई की जाती थी लेकिन वह जो है अधूरी थी वह लीपी थी तो उन्होंने इसी से आइडिया लेकर क्या किया बारा स्थान पर छे बिंदों के उपियोग में 64 अक्षर और चिन्ने वाली लीपी बनाई जिसमें उन्होंने एक्स् तो यहां से आप इसका आंसर लिखेंगे ब्रेल पद्वती एक तरिकी लीपी है जिसकी सहायता से विश्वर में नेतरिन विक्तियों को साक्षर बनाने के लिए अक्षरों की उब्रिवी बनावट को चूकर पड़ाया वा लिखाया जाता है तो यहां तक आपका यह आंसर प्रेल प्दुति एक तरिकी लीपी है जिसकी साहीता से विश्व भर्में नेतरिम bon Hagcikio को साक्षर बनाने के लिए अक्षरों की उब्र्यूई बनाविट को जू कर पढ़ाया वह लिखाया जाता है तो यह answer number one है ठीक है फिर आगे चलते हैं answer one की बाद question two देखते हैं ब्रेल पद्वती का विश्कार कब हुआ और किस ने किया तो इसका answer आप यहां से लिख सकते हैं इस पद्वती जस्ट इससे आगे जो जाता है ना इससे एकदम आगे आपको इसका answer मिल जाएगा इस पद्वती का विश्कार 1824 में एक नेत्रहीन फ्रांसेसी लेखा कलूई ब्रेल ने किया था यह आपका answer number two हो जाएगा ठीक है तो पहला answer स्टार्टिंग से लेकर लिखाया वह पढ़ाया जाता तक है और उसके जस्ट आगे इस पद्वती का विश्कार 1824 में एक नेत्रहीन फ्रांसेसी लेखा कलूई ब्रेल ने किया यह वाला आपका answer number two है ठीक है तो आप साथ के साथ लिखते जाएगे जिससे आप easily कर सकें तो answer number one हो गया यह वाला इससे जस्ट आके answer number two आपका हो जाएगा ठीक है फिर आगे चलते हैं गाहे sonography लिपी कैसे बनाई जाती थी तो यहाँ आप लिखेंगे यहाँ लिपी कागस पर अक्षरों को भारकर बनाई जाती थी यहाँ लिपी कागस पर अक्षरों को भारकर बनाई जाती थी तो यहाँ लिखेंगे इसको फिर आगे चलते हैं लूई ब्रेल ने कितनी अक्षर वाली लिपी बनाई तो आप लिख सकते हैं 24 अक्षरों चिन्ह वाली लिपी बनाई यहाँ से यहाँ तक यह आपका आंसर नमबर 4 हो जाएगा यानि आंसर नमबर 9 हो जाएगा तो इस तरीके से इसी पैरग्राफ में से आप आंसर जोकर लिख लेंगे फिर आखे चलते हैं आगे हैं आव बातचीत करें प्यारे बच्चों साथ ये कए चित्रों को ध्यान से देखिए आपको क्या लगता है कि चित्रों में दिख रहे बच्चे क्या बात कर रहे होंगे अनुमान लगा कर उनके समवाद यानि बातचीत को उची आवाज में बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए तो यहां से यह जो गर्ड है वो बोल रही होगी इसको बहुत दर्द हो रहा होगा और यह जो बोई है वो बोल रहा होगा मैं इसके पट्टी कर देता हूँ इस तरीके से आप इस स्टोरी को पूरा कर सकते हैं अब बताईए आज आपने क्या नया सीखा तो हमने ब्रेल लिपी के बारे में जाना की नेत्रहीन व्यक्ति कैसे ब्रेल लिपी की सहाइता से क्या कर सकते हैं पुबरी हुई अक्षरों की बनावट को चूकर पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं तो आज की वक्षिट यहीं complete होती है और अगर आप हंदी ग्रामर को इस केलना चाहते हैं तो link दिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और अगर अपने नॉर्मल टीवी को smart TV में convert करना चाहते हैं तो इसके लिए भी लिंक दिस्क्रिप्शन में हैं So, thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में. Till then, take care and bye-bye.